नमस्कार, आप देख रहे हैं Siyasat ka Khel. उत्तर प्रदेश में उपचुनाव के तारीखों के ऐलान के बाद पूरी यूपी में सियासी रंग चढ़ चुका है और सभी दलों के नेताओं ने पूरी तरीके से कमर कस लिया है। आपको बता दें कि वहीं चुनाव आयोग ने मल्हनी उपचुनाव की अधिसूचना भी जारी कर दी है, जिसके तहत 9 अक्टूबर से 16 अक्टूबर तक मल्हनी में नामांकन किया जाएगा, जबकि 17 अक्टूबर को नामांकन पत्रों की जांच होगी। अगर कोई प्रत्याशी अपना नाम वापस लेना चाहता है तो वह 19 अक्टूबर को अपना नाम वापस ले सकता है। आपको बता दें कि मल्हनी विधानसभा में 3 नवंबर को मतदान होगा, वहीं 10 नवंबर को मतगणना होगी। शांतिपूर्वक ढंग से चुनाव के लिए जिला प्रशासन ने पूरी तैयारी कर लिया है। वहीं आपको बता दें कि इसकी सूचना जिला मजिस्ट्रेट दिनेश कुमार सिंह ने कलेक्टर सभागार में दिया है। उन्होंने बताया है कि नामांकन उप जिलाधिकारी सदर के न्यायालय में की जाएगी। आपको बता दें कि 3 नवंबर को मल्हनी में मतदान होगा, वहीं 10 नवंबर को इसका नतीजा आएगा कि मल्हनी में कौन जीता और कौन हारा। आपको बता दें कि इसके लिए पूरी तरीके से अब तैयारी की जा चुकी है। वहीं मल्हनी विधानसभा में 80 वर्ष से अधिक आयु वाले मतदाताओं की संख्या सैंतीस सौ है, जिसके चलते चुनाव को शांतिपूर्वक ढंग से कराने के लिए अब छह जोनल मजिस्ट्रेट तथा 22 सेक्टर मजिस्ट्रेट नियुक्त कर दिए गए हैं। सभी सेक्टर मजिस्ट्रेट मध्य स्थल पर सुनिश्चित न्यूनतम सुविधावार रूट का सत्यापन भी कर दिया गया है। वहीं सीधे तौर पर जिलाधिकारी ने यह बताया है कि इस बार जुलूस के काफिलों में गाड़ियों की संख्या कम कर दी गई है, क्योंकि जब कोई अपना नामांकन करता है तो उसमें काफ़ी गाड़ियों का काफिला लेके चलते हैं, जिसके चलते इस बार कोरोना वायरस के कारण जिलाधिकारी ने बताया है कि जुलूस में कम से कम गाड़ियां चलेगी। आपको बता दें कि मल्हनी विधानसभा में उपचुनाव के लिए अधिसूचना जारी कर दी गई है, जिसके चलते अब सभी पार्टियां पूरी तैयारी के साथ चुनाव मैदान में उतरने के लिए तैयार हो गई हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।